हेलो बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे History of Charge, यानी कि आवेश का क्या इतिहास रहा। नोट्स आपको इंग्लिश में मिल जाएगा, बाकी इसका एक्सप्लेनेशन हिंदी में, क्योंकि समय कम रहता है, दोनों लैंग्वेज में हमें देखना रहता है, हिंदी और इंग्लिश में। तो चलिए ये सबका डिस्क्रिप्शन बताते हैं, कौन-कौन से वैज्ञानिक थे, किनका किनका योगदान रहा आवेश की खोज करने में, इन सभी को जाना जाएगा। सभी वैज्ञानिकों सभी वैज्ञानिकों के बारे में शॉर्ट डिस्क्रिप्शन दिया गया है, जैसे वो किस देश के हैं, क्यों जाने जाते हैं, क्या उनका एक्सपेरिमेंट हुआ। तो ये चीज़ें आप लोग खुद से पढ़ लीजिएगा, अगर मैं पूरा पूरा बताता रहूँगा तो ज़्यादा लंबा वीडियो हो जाएगा, इसीलिए मैं शॉर्ट में सभी साइंटिस्ट के बारे में बताता चलूँगा कि चार्ज के बारे में मुख्यतः उनका क्या योगदान रहा, निष्कर्ष स्वरूप। ठीक है, तो सबसे पहले आ, हम लोग जहाँ बात करें तो बहुत प्राचीन समय से लोग कुछ जो घटनाएँ होती हैं, जो फिनोमिनाज होते हैं, वो उनसे लोग वाकिफ़ थे, जानते थे उसको अच्छी तरीके से। प्राचीन समय से ही लोग जानते थे बहुत प्रकार की घटनाओं को। जैसे से कुछ यहाँ पे दिया हुआ है, जैसे अंबर के गुण के बारे में लोग जानते थे, और इलेक्ट्रिक रे के बारे में, यानी कि ये जो है तारपीडो फिश होता है, जिसको हम लोग नम फिश या कॉम फिश के बारे में, कॉम फिश के नाम से भी हम लोग जानते हैं, कॉम फिश के नाम से। होता क्या है, ये एक समुद्री एक मछली है जिसका विभव इतना अधिक होता है कि वह एक मगरमच्छ को भी मार सकती है। ठीक है, फिर इसके बाद से आपका आता है सेंट एल्मोस फायर, ये भी एक प्रकार की फिनोमिना ही है। फिर आपका हो गया लाइटिंग, यानी बादलों का जो है गरजना, चमकना, ये सब, ये सभी जो घटनाएँ हैं इन सबको इंसान बहुत पुराने समय से ही जानता था, इन सबसे परिचित था। लेकिन होता क्यों है, इसके पीछे का रीज़न उनको पता नहीं था। ठीक है, तो सबसे पहले जो है <clears throat> वैज्ञानिक जो थे वो हमारे थेल्स, सबसे पहला नाम आता है थेल्स ऑफ मिलेटस का। ठीक है, जिन्होंने बताया कि अंबर को ऊन या रेशम के कपड़े से रगड़ने पर अंबर जो है छोटी-छोटी वस्तुओं को आकर्षित करने लगता है, लेकिन इसका लिखित रूप में कोई परिमाण नहीं दिया, इसीलिए ये फेल हो गए। दूसरे जो वैज्ञानिक थे वो थे विलियम गिलबर्ट। विलियम गिलबर्ट सोलहवीं शताब्दी के वैज्ञानिक थे, जिन्होंने थेल्स मिलेटस के ही द्वारा कही गई बातों को लिखित रूप में प्रमाण दिया। इनकी एक बुक भी पब्लिश हुई थी, डी मैग्नेट नाम की, डी मैग्नेट नाम की इनकी एक बुक पब्लिश हुई थी। और इन्होंने क्या किया, अंबर की ही भांति अन्य वस्तुओं के लिए भी अपना क्रमबद्ध अध्ययन किया। और एट लास्ट इनका कुछ जो डिस्क्रिप्शन मिलता है सिस्टमेटिक स्टडी के बाद, ठीक है, तो इन्होंने विलियम गिलबर्ट ने अंबर की ही भांति अन्य भी सब्सटेंसेस का अध्ययन किया जो उसी की भांति व्यवहार करते थे। अंबर को ग्रीक भाषा में इलेक्ट्रॉन कहते हैं, जिसका इंग्लिश जो रूपांतरण हुआ अंग्रेजी में वो इलेक्ट्रिक्स हुआ, और इसको लैटिन भाषा में इलेक्ट्रम, और जो इसका नया मॉडिफाइड जो शब्द हुआ लैटिन भाषा में ही, वो लैटिन भाषा में जो नया शब्द हुआ वो हुआ इलेक्ट्रिका। तो इस चीज़ों को लेकर के जो इनके गुणधर्म के नाम से जो नाम पड़ा, इस गुण का जो नाम पड़ा वो पड़ा इलेक्ट्रिक्स, और आधुनिक भाषा में हम लोग इसको आवेश, वैद्युत आवेश के नाम से जानते हैं। गिलबर्ट ने अनुमान लगाया कि अंबर के प्रभाव को <coughs> वजन कम किए बिना कणों की धारा के प्रवाह के द्वारा समझाया जा सकता है। गिलबर्ट ने अनुमान लगाया कि अंबर के प्रभाव को वजन कम किए बिना कणों की धारा के प्रवाह के द्वारा समझाया जा सकता है। तो फिर एक नए सिद्धांत द्रव विद्युत की स्थापना की गई, और यह जो सिद्धांत है वो आगे आने वाले वैज्ञानिकों के लिए काफ़ी अग्रदूत साबित हुई। अठारहवीं शताब्दी के जो वैज्ञानिक हुए, डूफे, नॉलेट, फ्रैंकलिन, इन सभी के लिए ये विचार जो था वो काफ़ी मददगार साबित हुआ आने वाले समय में। फिर इसके बाद से जो आए आए वो आए ओटो, और ओटो का जो मेन इन्वेंशन रहा, मेन खोज जो रहा, आविष्कार रहा, वो हमारा इलेक्ट्रिक जनरेटर रहा। रॉबर्ट बॉयल जो कि सत्रहवीं शताब्दी में आए थे, इन्होंने क्या किया, गिलबर्ट के अध्ययन को दोहराया और निष्कर्ष निकाला कि रगड़न या घर्षण के कारण ही दो निकायों के बीच आकर्षण बल अस्तित्व में आता है। अगले जो वैज्ञानिक आए वो आए स्टीफन ग्रे, और स्टीफन ग्रे ने स्थिर वैद्युतिकी का परीक्षण किया, विद्युत प्रेरण, विद्युत चालकता आदि सिद्धांत दिए। फिर इसके बाद से जो अगले जो वैज्ञानिक है ड्यूफे, जो कि अठारहवीं शताब्दी के वैज्ञानिक थे, ये ग्रे के प्रयोग से काफ़ी प्रभावित हुए और इन्होंने बताया कि धातु और तरल पदार्थों को छोड़कर शेष सभी वस्तुएं रगड़ने पर अधिक या थोड़ी ज़रूर इलेक्ट्रीफाइड होती हैं। और इनका एक और सिद्धांत रहा द्विद्रव्य सिद्धांत।
जिन्होंने बताया कि बिजली जो है दो सत्यताओं के साथ आता है। इन्होंने तो अपने कुछ प्रयोग भी किए। ग्लास को सिल्क से रगड़ा तो ग्लास धनावेशित हो गया, अंबर को फर से रगड़ा तो अंबर जो है वो ऋणावेशित हो गया। जॉन थियोफिल्स, इन्होंने ग्रे के ही प्रयोग को दोहराया और जितनी भी चीज़ें थी उनको दो भागों में बांट दिया, एक चालक और एक अचालक। आज जो वैज्ञानिक आए वो आए बेंजामिन फ्रैंकलिन, जिनका काफ़ी योगदान रहा है फिजिक्स की बात, फिजिक्स के क्षेत्र में। इन्होंने क्या किया, इन्होंने आवेश के संरक्षण के सिद्धांत की खोज की। इनके सम्मान में आवेश का जो सीजीएस मात्रक है वो फ्रैंकलिन है। इनके आ, इनके सम्मान में ही आवेश का जो सीजीएस पद्धति में मात्रक है वह क्या है, फ्रैंकलिन है। वन फ्रैंकलिन जो होता है वह वन स्टेट कूलाम के इक्वल होता है। इनके और सारे भी आविष्कार हैं। इन्होंने सन सत्रह सौ छियालीस में द्रव सिद्धांत का प्रयोग द्वारा प्रस्तावित किया। इनके और भी योगदान रहे। इन्होंने सन सत्रह सौ छियालीस में द्रव सिद्धांत को प्रयोग द्वारा प्रस्तावित किया। इनके अन्य प्रयोगों में काइट, लाइटनिंग रॉड, ये सभी के सभी भी शामिल हैं। सर्वप्रथम इन्होंने इन्होंने ही बताया कि कांच की छड़ को कपड़े से रगड़ने पर कांच पर उतना ही विपरीत आवेश उत्पन्न हो जाता है जितना कि कपड़े पर होता है। सर्वप्रथम इन्हीं का स्टेटमेंट था। अगले जो वैज्ञानिक हैं विलियम वाटसन हैं, जो कि अठारहवीं शताब्दी के वैज्ञानिक हैं। विलियम ने भी ठीक उसी समय वही मॉडल दिया जो कि फ्रैंकलिन ने दिया था, इसीलिए बाद में चलकर इसे फ्रैंकलिन वाटसन मॉडल भी कहा गया। इसके बाद जो वैज्ञानिक आए, बीसवीं शताब्दी में वैज्ञानिक आए अलेसांड्रो वोल्टा। इन्होंने बताया कि आवेश एक सीमित मार्ग द्वारा लगातार निरंतर चलाया जा सकता है, यानी आवेश को एक निश्चित रास्ते के द्वारा कंटिन्यूसली चलाया जा सकता है। इसके बाद के वैज्ञानिक आए माइकल फैराडे, जो कि उन्नीसवीं शताब्दी में आए। माइकल फैराडे पहले वैज्ञानिक थे जिन्होंने आवेशों के क्वांटलाइजेशन प्रॉपर्टी को बताया, यानी इन्होंने बताया कि आवेश जो होते हैं वो क्वांटिलाइज्ड होते हैं, जिनका मूल आधार जो होता है वो ई होता है। इसके बाद वैज्ञानिक आए थॉमसन, जो कि उन्नीसवीं शताब्दी में आए। थॉमसन पहले व्यक्ति थे जिन्होंने आइसोटोप के लिए सबूत खोजा। इसके बाद बीसवीं शताब्दी में आए वैज्ञानिक रॉबर्ट मिलिकन। आधुनिक विज्ञान की खोज में इनका अहम योगदान है। इन्होंने इलेक्ट्रॉन के आवेश की माप की, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण, अगले वैज्ञानिक थे रॉबर्ट मिलिकन, जो कि बीसवीं शताब्दी के वैज्ञानिक थे। आधुनिक विज्ञान की खोज में इनका अहम योगदान है। इन्होंने इलेक्ट्रॉन के आवेश की माप की, फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव, वैद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज की। इन्हें सन 1923 में ऑयल्स ड्रॉप एक्सपेरिमेंट के लिए नोबेल प्राइज़ मिला। इन्हें सन 1923 में ऑयल्स ड्रॉप एक्सपेरिमेंट के लिए नोबेल प्राइज़ मिला। इनके द्वारा इनके द्वारा इनके द्वारा इलेक्ट्रॉन का आवेश इतना कूलाम होता है, जो कि बाद में चल करके 2014 में जो विश्व स्तर पर एक्सेप्टेबल चार्ज हुआ, तो आवेश का जो मान हुआ वह लगभग एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कूलाम, जो कि आज हम लोग जानते हैं।